Welcome back viewers, आप देख रहे हैं वीकेंड का सबसे भरोसेमंद कार्यक्रम Ye Desh He hamara.
कि जब इस देश के बंटवारे की बात चल रही थी तो muslim league भी दो राष्ट्र की बात कर रही थी और हिंदू महासभा भी दो राष्ट्र की बात कर रही थी। जिन्ना भी बंटवारा चाहते थे और सावरकर भी बंटवारा चाहते थे। जितने कम्युनल जिन्ना थे उतने ही कम्युनल सावरकर भी थे। ये हमें ईमानदारी से स्वीकार करना पड़ेगा। और जो
बिल्कुल ईमानदारी नहीं है।
ठीक ठीक है जी,
नहीं नहीं बिल्कुल बिल्कुल ईमानदारी से। और जो बात यहां की जा रही है आज, आपने कहा कि वो सरिया की बात करते थे, लेकिन आज हम मानते हैं भारतीय जनता पार्टी का कोई नेता सांप्रदायिक बात करे, नफरत फैलाने की बात करे, वो उसका व्यक्तिगत आरोप उस पर लग सकता है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी क्योंकि भारतीय संविधान की शपथ लेती है तो हम उसे इसलिए धर्मनिरपेक्ष पार्टी मानते हैं। आज भारत में जितनी भी राजनीतिक पार्टियां हैं, भारत के संविधान से अलग हटके कोई पार्टी चल ही नहीं सकती।
ठीक है सुधांशु, जवाब। उन्होंने एक एक ब्लेटेंट पॉइंट रखा, उसका जवाब क्विकली। अच्छा, आप रिप्लाई।
डेट बता दें कब जिन्ना ने कहा और कब सावरकर ने कहा, बताइए।
जिन्ना के, हाँ मैम, उन्नीस सौ चालीस में जिन्ना ने,
अब मैं बताता हूं, अब सुनिए, अब बता रहा हूं, दो राष्ट्र का सिद्धांत आया 1875 में, अल्ताफ हुसैन हाली, और उन्होंने पूरी एक कविता लिखी उसके ऊपर। उन्होंने साफ साफ कहा, उन्होंने यह कविता लिखी थी, वो दीन हिजाजी का बेबाक बेड़ा, निशा जिसका अक्सा आलम में पहुंचा, न दीना में अटका न मंजिम में टटका, मुहाजिर हुआ कोई इंसान है जिसका किए पैसे पर जिसने सातों समंदर, वो डूबा दहाने में गंगा क्या कर। उन्होंने कहा हिंदुस्तान में रुका था वो इस्लाम का कारवां, यहीं से खड़ा करें। सावरकर तो पैदा हुए थे भाई मुश्किल, कहां आप लेके चले आते हैं। उसके बाद सर सैयद अहमद की जाके बातें सुन लीजिए, कहीं की बात कहीं, चलिए ठीक है, यहां तो आपको लगता है सावरकर थे, जिन्ना थे, ये ईस्ट तिमोर में काहे अलग हो रहे हैं, ये चेचेनिया में काहे अलग हो रहे हैं, ये सोमालिया में काहे लड़ रहे हैं, ये बर्मा में।
मतलब आप ये कहना चाहते हैं, आप ये कहना चाहते हैं मुसलमान अपने आप में समस्या है, आप यही कहना चाहते हैं?
अब सुनिए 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 सुनिए, नहीं नहीं, मैं मैं आप बात नहीं नहीं, आप क्या कहना चाहते हैं? नहीं नहीं, मैं तो ये कहना, नहीं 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 नहीं, मैं दूसरा नहीं, घना बड़ी सोच नहीं, मैं बड़ी आपको बढ़िया से ज्यादा सुनिए सुनिए,
यही तो नफरत भरी सोच है आपकी, यही तो घृणा भरी सोच है। मुसलमान में, मुसलमान इस देश में एक से एक शानदार देशभक्त हुए हैं, देश की आजादी के लिए कुर्बानी दी है।
हाँ नहीं नहीं सुनिए तो वो भी मैं बताता हूं।
आज भी एक से एक बढ़िया मुसलमान इस देश में है।
चलिए चलिए, अब जवाब दे दूं।
सारे धर्म को निशाने पे लेना यह आपकी नफरत भरी राजनीति है।
अरे भाई अब अरे भाई जवाब दे लूं भाई, सुनिए, चाइना के सिक्यांग प्रोविंस में लड़ाई आरएसएस की वजह से, बर्मा में लड़ाई आरएसएस की वजह से, बोस्निया हर्जेगोविना में आरएसएस की वजह से, सोमालिया इथोपिया आरएसएस की वजह से, फिलिस्तीन में आरएसएस की वजह से, लंदन मैड्रिड ब्रिस्बेन में सारी लड़ाई आरएसएस की वजह से, 9/11 आरएसएस की वजह से हुआ था।
सोमालिया की संसद तो आप उठा लाए भारत में।
अरे साहब इतनी बड़ी समस्या है और तिनके की ओर में पहाड़ छुपा रहे। दूसरा इन्होंने कहा एक से एक काबिल देशभक्त हुए, बिल्कुल हुए। यह बताइए पहली शहनाई किसने बताई थी? उस्ताद बिस्मिल्लाह खान ने। उनको भारत रत्न कब मिला? 2001 अटल जी के जमाने में। क्यों नहीं मिला 50 साल तक सेकुलर सरकार के जमाने में? अब सुनिए, वीर अब्दुल हमीद को परमवीर चक्र मिला, 2015 में पचासी वर्षगांठ हुई, कोई सेकुलरिज्म का सूरमा दिखाइए जो वीर अब्दुल हमीद के घर पे गया हो। हमने उनको दिल्ली में बुलाकर पूरे परिवार को, उनकी पत्नी भी थी, सम्मानित किया। डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम के नमाज जनाजा में कोई सेकुलरिज्म का सूरमा गया हो बताइए। जाते हैं केवल बुरहान वानी और फलाने के नमाज जनाजा में। और सुनिए, उत्तर प्रदेश के आजमगढ़ में भारत की सेना का पहली पहला gallantry award winner brigadier Mohammad Usman, उसके घर पे नहीं जाते। इनकी पार्टी और इनकी पार्टी के लोग आजमगढ़ में संजरपुर में जाके आतंकवाद के आरोपियों के आगे सर झुकाते हैं। अच्छा और सच्चा मुसलमान नहीं अच्छा लगता, अपराधी और आतंकवादी अच्छा लगता है।
जवाब जवाब अमित जी जवाब ज़रूर देना।
ठीक है राजकुमार रेड्डी, तीस सेकंड, तीस सेकंड, तीस सेकंड।
देखिए सुधांशु जी बहुत जोश में आगे और बड़ा शानदार भाषण उन्होंने दे दिया। एपीजे अबुल कलाम का सम्मान इस देश का एक एक बच्चा बच्चा करता है। इनका ये आरोप गलत है कि ये जाते हैं और हम नहीं जाते।
समर्थन किए थे सपा, सपा समर्थन की थी, सपा समर्थन की थी।
बिस्मिल्ला बिस्मिल्ला खान को सब पूरा भारत जो है एक उपलब्धि मानता है। अब्दुल हमीद को कौन राष्ट्रभक्त नहीं मानता?
ठीक है जी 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 जी,
सर मेरा सवाल कांग्रेस से है कि एक तरफ Rahul Gandhi अमेरिका में बैठ के ये बयान देते हैं कि उन्होंने मुस्लिमों को और 1980s के टाइम के दलितों को कंपेयर कर दिया आपस में, तो सर 1980s में तो सरकार भी तो कांग्रेस की थी, तो आप कैसे कांग्रेस को कंपेयर कर सकते हैं? दूसरी बात कि फिर उन्होंने क्रिश्चियंस पे बोला कि क्रिश्चियंस पे अत्याचार हो रहे हैं, सर प्रूफ तो नहीं है, आपने ऐसे ही कुछ भी बोल दिया, प्रूफ उस टाइम पे आपने नहीं दिया।
क्रिश्चियंस के लिए एक शब्द नहीं बोला गया है, लेकिन व्हाट्सएप पे चलता रहता है आजकल। खैर एक मिनट सुनिए भाई, सुन,
चलिए, क्रिश्चियन पे अत्याचार नहीं हो रहा इसके लिए ताली बजाइए।
एक सेकंड। आलोक शर्मा, आलोक शर्मा, आलोक शर्मा, सवाल तो वाजिब है, सवाल तो वाजिब है।
अरे सुने ना भाई जरा, अब वापस आता हूं। ये कि क्रिश्चियंस के ऊपर एक मिनट सुने ना भाई, सुनिए, क्रिश्चियंस के ऊपर बात हुई, लेकिन क्रिश्चियंस के ऊपर अत्याचार होना ऐसा नहीं बोला है, नहीं बोला, मुझे मेरी नॉलेज में नहीं है, अगर होगा तो मैं जरूर आपके सामने आऊंगा।
क्रिश्चियंस के बारे में बोला Rahul Gandhi ने जी, यही बोला राहुल ने, राहुल जी ने यही बोला। नहीं पर ओके ओके, शिवम कुछ कहना चाहते हैं इसके ऊपर।
वापस आता हूं, एक मिनट।
Rahul Gandhi ने कहा कि 1980 के दशक में जो दलितों के साथ होता था, आज आज वो हिंदुस्तान में मुसलमानों के साथ, क्रिश्चियंस के साथ, सिखों के साथ और और सारी माइनॉरिटीज के साथ हो रहा है। आप जो कह रहे हैं कि जातिवाद हिंदुस्तान में है या नहीं है, अट्ठावन साल तो आप ही रहे हो संसद में, आपने उस जातिवाद को खत्म करने के लिए किया क्या?
एक सेकंड, आप क्या कह रहे हैं मिसकोट कर रहे हैं? क्यों क्या कर रहे हैं मिसकोट शिवम?
मिसकोट इसलिए कर रहे हैं कि उन्होंने उन्होंने जो भय की बात करी उस चीज को उन्होंने कोट करा। और पहली बात Rahul Gandhi साहब तो वो ये कह रहे हैं कि आज हर एक युवा के अंदर भी, भी ये भय है कि आने वाला उसका मुस्तकबिल क्या होगा, किसानों के अंदर भी भय है, दलितों के अंदर है।
आप में भय है, आप भी युवा हैं, आप भय है आप में, आप युवा हैं, भय है आप में।
कौन? मैं सुन ले, नहीं नहीं मैं भय ना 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 यहाँ सुनिए, भारत का मुसलमान, और मैं एक मुसलमान हूं, अपने भारतीय होने पर बेइंतहा यकीन करता हूं, और मैं बाबा साहब भीमराव अंबेडकर के बनाए हुए संविधान पर यकीन करता हूं।
आप बताइए ना, ये सवाल है मेरा, आप युवा हैं, भय है आप में? मैंने सवाल मैंने सवाल पूछा सर, आप में भय है?
और लफ्ज सुनिए, लफ्ज मुसलमान से जिनको तकलीफ है आज वो भावनाओं में ज्यादा बह गए और अपने आप को सेकुलर साबित करने की कोशिश करने लगे। वीर अब्दुल हमीद पे पहुंचे, उसके बाद ब्रिगेडियर उस्मान पे पहुंचे, और एक भी मुसलमान को टिकट नहीं दिया जाता, एक भी मुसलमान को टिकट नहीं दिया जाता
अरे भाई हमने किया, मैं आई चैलेंज वीर अब्दुल हमीद के घर पे एक दिखाओ सेकुलर नेता
ठीक है ठीक है,
लफ्ज मुसलमान से देखे और पासमानदा का कार्ड खेलेंगे जाकर के।
पहुंचे नहीं।
पासमंदा का कार्ड खेलेंगे, पब्लिक ताली बजा रही है, पब्लिक ताली बजा रही है जी।
भाई एक बात मैं कहना चाहूंगा, सुनिए, मैं ईमानदारी से कहना चाहूंगा, जो मैंने बात बोला वो पूरा फैक्ट के साथ बोला।
इनके सवाल पे ताली आई है पब्लिक की, भैया जवाब देना पड़ेगा।
2001 में ही क्यों मिला उस्ताद बिस्मिल्लाह खां को? वीर अब्दुल हमीद के घर पे दिखाओ एक मुस्लिम, एक दिखाओ जो कांग्रेस का नेता गया हो, कम्युनिस्ट का नेता, बताइए वीर अब्दुल।
मुसलमानों को टिकट दिया अभी तक आपने? आप बताइए कितने मुसलमानों को टिकट दिया अभी तक?
आप मुसलमानों की हितैषी होने की बात करते हैं, एक हाथ में जो है कुरान होना चाहिए, एक हाथ में कंप्यूटर होना चाहिए।
के घर पे। अच्छा सुनिए, हाँ
बताइए मुस्लिम रिप्रेजेंटेशन जब सदन के अंदर नहीं पहुंचेगा तो उनका कैसे दायित्व आगे बढ़ेगा?
एक ये ये सवाल ये सवाल वाजिब है।
हाँ अच्छा सुनिए सुनिए
देखिए देखिए एक इस इस
अटल बिहारी वाजपेयी ने भेजा था
सुनिए,
अच्छा ठीक है, ये आप आप कहते हैं कि ये देश सेकुलर है, ये कहते हैं ना बात आप।
ना लोगों
अगर ये देश सेकुलर है, ये सवाल है और इस सवाल में पब्लिक ने ताली भी बजाई है, क्या आपको लगता है, मैं कोई ताली को एंडोर्समेंट नहीं मानता, but it is a question sudhanshu trivedi, ये सवाल अकलियतें पूछेंगी कि उनका रिप्रेजेंटेशन क्यों नहीं। अगर rahul gandhi ये विदेश में बात कहते हैं उस पर डिसएग्रीमेंट हो सकता है, लेकिन इस बात पर आपका जवाब क्या है? देश आपको सुन रहा है इस समय।
हाँ दोनों बातों, पहली बात इनको क्लियर कर दूं, बाबा साहब अंबेडकर का नाम बहुत लेने लगे हैं आजकल ये लोग, बता रहा हूं, उनकी किताब है पाकिस्तान अथवा भारत का विभाजन, पेज नंबर 104 105 पे जाके पढ़िए।
जी।
उन्होंने लिखा है कि इस्लाम के लिए भाईचारा एक बंद कंपार्टमेंट है जहां सिर्फ इस्लाम के अंदर वालों के लिए भाईचारा है,
नोट कर रहे हैं ये
और बाबा साहब भीमराव अंबेडकर ने आरएसएस के बारे में क्या कहा है वो भी कोट करिए।
बाहर वालों के लिए नफरत और हिकारत है। सुनिए, अब आरएसएस, अरे भाई इस्लाम के बारे में बोलने
आप आप नहीं कोट करेंगे अब आप
सर।
लगे, आरएसएस के बारे में क्या बोला है बोलिए, कोट करिए, कोट करिए, हवा मत
आरएसएस के बारे में बाबा साहब भीमराव अंबेडकर ने क्या बोला है, दो अल्फाज बोलिए।
अब सब जवाब,
चलिए, नहीं नहीं
बोलिए, कोट
अब
नहीं सर,
करिए, कोट करिए, कहां लिखा है?
अब इत्मीनान से जवाब सुन लीजिए तीस सेकंड।
मैंने किताब कोट करके बोलिए, हवा मत बोलिए।
क्या किताब बताइए कौन सी है, कोट करिए।
नहीं, मैं मैं आपको बता दूं, बाबा साहब भीमराव अंबेडकर सुन लेंगे, मैं मैं बाबा साहब भीमराव अंबेडकर का बता दूंगा, इसके बाद आपको जो है सरदार पटेल जी का भी बता दूंगा।
कोट नहीं, कोट करिए, कोट करिए, कोट कोट करिए,
अरे
मैं
किताब कोट करिए।
बताइए ना,
चलिए सरदार पटेल को ही कोट कर दूं। 1948 के अंदर फरवरी उन्नीस सौ उनचास आजादी के बाद का भारत, रिटर्न बाय बिपिन चंद्रा के अंदर आरएसएस को, सुनिए सुनिए सुनिए, अरे फिर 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 आपको तकलीफ होने लगी।
अरे भाई बिपिन चंद्रा तो लेफ्टिस्ट थे भाई, बाबा साहब को कोट करो।
देखिए आप दोनों इतिहास में लेके जा रहे हैं, पब्लिक प्रेजेंट में आना चाहती है, क्यों भाई?
मैं आपको किताब का रेफरेंस दे रहा हूं, सुन लीजिए, इतिहास में तो ये पहुंचेंगे क्यों। मैं सुनिए सुनिए सुनिए,
प्रेजेंट में आना चाहिए ना, आप लोग इतिहास में लेके जा रहे हैं। जी
एक सन की विचारधारा कहा है सरदार पटेल ने आरएसएस को, पूछिए जाकर, कहा है या नहीं कहा है, कहा है
हाँ सुनिए, आप सुनिए, अरे
अच्छा ठीक है, ठीक है, बोलिए
आरएसएस को?
सुनिए, इन्होंने जिस बिपिन चंद्रा को कोट किया उसने भगत सिंह चंद्रशेखर आजाद को टेररिस्ट लिखा है।
बोलिए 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 बोलिए।
क्या कोट करने लगते हैं मेरे भाई, क्या बोलने लगते हैं, बिपिन चंद्रा को बोल के फंस गए।
फिर एक, एक मेरा मेरा निवेदन है, ये लेफ्टिस्ट इतिहास पर हम ज्यादा यकीन ना करें।
नहीं मतलब हद हो गई है आज, बौद्धिक प्रपंच की
एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, अरे
आरएसएस का कौन सा इतिहास
पराकाष्ठा हो गई।
कोई नहीं, लेफ्टिस्ट इतिहास पर बिलीव ना करें।
लिखा हुआ है? आरएसएस का इतिहास बताइए कौन सा लिखा हुआ है?
अच्छा एक सेकंड, एक सेकंड। आलोक शर्मा, बड़ा सवाल ये है, सावरकर को आप क्रिटिसाइज करते हैं, सावरकर को सिर्फ क्रिटिसाइज नहीं करते, उनको आप गद्दार तक कहते हैं, आरएसएस को आप कम्युनल कहते हैं, लेकिन muslim league को सेकुलर कहते हैं। क्या आपको लगता नहीं है कि ये पॉलिटिकली आपके लिए बेटर नहीं है, ठीक नहीं है?
देखिए, मुझे लगता है कि आज का जो विषय है वो सीधा सीधा ये है कि देश कहां जा रहा है, डिवाइड एंड रूल हो रहा है कि नहीं हो रहा है। क्या एक दूसरी जाति या धर्म का बच्चा एक अच्छे माहौल में जाकर एक कमरा लेकर पढ़ सकता है आज? क्या जम्मू कश्मीर का एक बच्चा दिल्ली में आकर अच्छी पॉश कॉलोनी में बैठकर कमरा लेकर सीधे सीधे उसको लोग कमरा दे सकते हैं कि तुम पढ़ लो? समाज में इतनी नफरत फैल चुकी है और ये फैक्ट है, ये सच्चाई है।
अच्छा, ये आप आप कह रहे आप कह रहे हैं 2000, आपने एक मिनट बोला, आपने बोला कि 2014 के बाद ये नफरत फैली है।
एक मिनट, एक मिनट,
अब आप मुझे बताइए, नहीं नहीं, आपने बोला ना ये एक नफरत बढ़ गई है, आप बत, आप मुझे बताइए हाशिमपुर दंगा किसकी रिजीम में हुआ?
मैंने नहीं कहा कि नफरत फैली है, मैंने कहा नफरत बढ़ी है, बढ़ी है। मैं देखिए, अब सुनो ना मेरी बात, अरे मैं, मैं उत्तर देता हूं।
नहीं नहीं, ये बात होगी ना, मलियाना किसकी रिजीम में हुआ? उन्नीस सौ चौरासी में सिख दंगे किसकी रिजीम में हुए?
अरे भाई, अरे भाई, चौरासी के दंगों में सैकड़ों लोग आरएसएस के जेल में गए, मेरे पास लिस्ट है। क्या करें अब?
बताइए, लिस्ट बताइए।
अंग्रेजों ने दो एक मिनट, दो एक मिनट सुनिए, आरएसएस के लोग दंगों में इन्वॉल्व थे, मैं ऑन रिकॉर्ड बोल रहा हूं।
एक आरएसएस के लोगों ने दंगे कराए थे। अच्छा, और जगदीश टाइटलर,
तो नाम बताइए ना।
अब आप यार मैं कब कह रहा हूं कि वो नहीं थे,
सज्जन कुमार, अच्छा वो भी थे।
अच्छा सुनिए, उसके बाद 24 साल में टांग दिए होते
लेकिन एक मिनट, एक मिनट भाई प्रभु, एक मिनट देखिए, यहां
पूरे पूरी बात बोल ले।
अगर कोई मिल गया होता तो।
उत्तेजित होकर भाषण देना, चुटकुले छोड़ने से देश नहीं चलता है। मणिपुर पर बीजेपी के एक प्रवक्ता ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की हो तो बताइए।
अमित शाह ने करी
गृह मंत्री जी ने की प्रवक्ता, क्या जरूरत है?
अरे भाई मैं फिर कहूंगा, गृह मंत्री महोदय कितने दिन बाद गए वहां, इतने बड़े इशू पर नहीं हुआ।
अरे कर्नाटक चुनाव छोड़ के गए, क्या बात कर रहे हैं?
अरे सुनिए ना भाई, अरे सुनिए भाई, प्रेस कॉन्फ्रेंस कब हुई? लेकिन rahul Gandhi ने अगर एक स्टेटमेंट दिया तो सब उछल पड़ेंगे, बस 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 तलवार लेके।
उससे पहले भी हुई,
मुझे लगता है, एक मिनट सुनिए भाई, तलवार शब्दों की होती है, शब्दों की होती है, और पूरी तरह से किस तरह से कोई मौका मत छोड़िए किस तरह से देश में हिंदू मुसलमान क्या एक मिनट सुनिए, सुनिए भाई, हम मोदी हम मोदी जी की पॉलिसीज को क्रिटिसाइज करते हैं और करते रहेंगे, हमारा फर्ज है।
नहीं, तलवार किसी ने नहीं पकड़ी हुई इधर सर। हाँ, शब्दों की तो होनी भी चाहिए। मौका तो आप लोग भी कहां छोड़ते हैं मोदी जी को पकड़ने के लिए, सब पकड़ता ही है आप लोग भी। अब आप मुझे बताइए, muslim league के तीन ऐसे कारनामे जिसमें वो आपको सेकुलर नजर आ रही है, बताइए बताइए ना।
देखिए एक एक शेर और करूंगा कि वो मैं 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 आपको कंप्लीट सुनिए, rahul Gandhi पे चर्चा हो रही ना, राहुल rahul Gandhi पे चर्चा हो रही ना, राहुल rahul Gandhi सुनिए, इन्हीं के ऊपर rahul Gandhi असल में हो गए तवे का सुराख, हमारे यहाँ कहलाते हैं।
शेरों से थोड़ी बताइए लगेगा ना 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 ना। अब वो आप एक पढ़ेंगे, वो दो पढ़ेंगे, तो rahul Gandhi पे शेर आपका, rahul Gandhi पे शेर आपका,
उन्होंने नफरत के तवे के अंदर वो कर दिया सुराख, और उसमें अब नफरत की रोटी ज्यादा दिन टिक नहीं पाएगी। कर्नाटक चुनाव हारे हैं, Madhya Pradesh के अंदर क्या हाल है, chhattisgarh के अंदर क्या हालात है, वो उसको लेकर के जवाब देते थे। वो ये कह रहे हैं कि वो रोज बुलाते थे मुझको अपने घर, आज मैंने कुछ कह दिया तो बुरा मान गए। rahul Gandhi, rahul Gandhi ने ये बोल दिया विदेश। अरे सच और हक की बात अगर ब्रह्मांड में भी कही जाएगी तो वो सच ही होगी, वो झूठ नहीं हो सकती। और झूठ
मतलब आपको लगा,
इसीलिए तो सच हो रहा है।
बोलने के लिए सुन लीजिए, इंडियन यूनियन muslim league वो अलग और बंटवारे वाली अलग, जैसे
मतलब आ, आप कह रहे हैं कि कैसे अलग?
कैसा लगा?
अरे कैसे अलग हो गई, जैसे शिवसेना अलग हो गई और इनके साथ शिवसेना चली गई, वो शिंदे उद्धव गुट हो गया और चीजें हो गई।
अच्छा, पर एक पर पर मदर मदर ऑर्गेनाइजेशन तो एक ही है ना।
बहुत सही।
ओके ओके,
सुनिए, अरे भाई ये शेर सुनाए, मैं भी एक rahul
देखिए, मैं विषयांतर नहीं, मैं विषयांतर नहीं करूंगा,
अरे अरे मैं मौका दूंगा।
Gandhi पे शेर सुना दूं।
मैं विषयांतर नहीं करूंगा। कांग्रेस का काम है मुसलमानों को किसी भी तरीके से डराना। आलोक जी ने कहा कि इस देश में क्या कोई भी मुसलमान का बच्चा यहां पर आकर बड़े शहरों में पढ़ सकता है, किराए पे कमरा ले सकता है?
मैंने ये नहीं कहा, मैंने नहीं कहा, मैंने कहा आज
मेरे बराबर में बैठे हैं मेरे भाई, नोएडा में ही रहते हैं, अच्छा फ्लैट लेके आज तक इनको कुछ कहा गया क्या? आप इस तरीके से जबरदस्ती लोगों को डराते क्यों रहते हैं?
उन्होंने कश्मीरियों उन्होंने कश्मीरी लड़के को लेकर के बोला आपने मुसलमान मुसलमान,
बेकार की बातें।
मुसलमान कहा, पीछे करा लीजिए।
अरे जितना मुसलमान मुसलमान करेंगे ना, जितना मुसलमान मुसलमान करेंगे ना उतना ही टका के हारेंगे।
सुनिए, कश्मीरियों, कश्मीरियों के लिए ये बताएंगे
जितना मुसलमान मुसलमान करेंगे ना, मुसलमानों से नफरत, लव जिहाद और जाति जिहाद, उसके बाद तमाम जिहाद लेकर जितना होंगे टका के हारेंगे।
आप सुनिए अमित जी।
भारतीय जनता पार्टी टका के हारेगी।
अच्छा, तो फिर 2014 से तो आपके हिसाब से बीजेपी सिर्फ मुस्लिम ही मुस्लिम कर रही है, फिर जीतती क्यों जा रही है भाई? आप ही तो कहते हैं कि मुसलमान मुसलमान।
सुनिए सुनिए, भाजपा जो कर रही है ना, कर्नाटक में आपको जवाब मिला था, chhattisgarh में भी आपको जवाब मिला, Madhya Pradesh में जवाब मिला, उसके बाद अभी आपको बंगाल के अंदर भी जवाब मिला, और 2024 में टका के आपको जो है 2024 में जवाब
अरे प्रभु टाइम हो गया भैया,
देखिए देखिए, एक सेकंड, आखिरी आखिरी
मिलेगा।
कहाँ छोड़।
आखिरी आखिरी दस आखिरी दस सेकंड।
10 सेकंड और, मतलब 55 में से 45 चुनाव हार चुके हो 2014 के बाद से कर्नाटक जीत के ऐसा लग रहा है जैसे यूनाइटेड स्टेट्स में सरकार बना रहे हो।
अच्छा ठीक है, आखिरी दस सेकंड। मेरा सीधा सवाल आपसे, क्योंकि कांग्रेस पार्टी को ऐसा लगता है कि अगर अब ये जो मौका है 2024 से पहले कर्नाटक जीतने के बाद अगर अकलियतों का वोट मिल जाएगा तो खेल बदल जाएगा। और उन्होंने एक एग्जाम्पल सेट करा है कर्नाटक के अंदर, एक टेम्पलेट सेट करा है जिसका नुकसान बीजेपी को हुआ है, उसका बहुत बड़ा नुकसान बीजेपी को हुआ है और जेडीएस को भी हुआ है। जवाब 20 सेकंड।
देखिए, जो इन्होंने बोला एक जवाब तो मिल ही गया, जिस ढंग से उन्होंने जोशो खरोश के साथ बोला कि मतलब मुस्लिम जो हैं वो कांग्रेस के ही साथ हैं और भाजपा के खिलाफ भाजपा को हराने के लिए लगे, ऐसा इन्होंने प्रोजेक्ट किया, हम ऐसा नहीं मानते। मगर इन सारी चीजों से हुआ क्या, मुस्लिम लीग को सेकुलर कहते हुए और आजादी के बाद से उसको अलग कहते हुए आज जिस मुकाम पे पहुंचे हैं सेकुलर सियासत वाले, इनके लिए तो कहूंगा मरीजे सेकुलर सियासत पे लानत खुदा की, मर्ज बढ़ता गया जो जो दबा की।
ठीक है, ओके। व्यूअर्स, जिस मुस्लिम लीग को rahul gandhi ने देश की सबसे सेकुलर पार्टी करार दे दिया है, उसका सर्टिफिकेट दे दिया है, आज उस पार्टी के असल कैरेक्टर को समझना बेहद आवश्यक हो जाता है। आजादी से पहले मोहम्मद अली जिन्ना ने अपना एक दल बनाया जिसका नाम रखा गया all India Muslim league. Pakistan की मांग के लिए इसी मुस्लिम लीग ने 16 अगस्त 1946 को डायरेक्ट एक्शन डे का ऐलान कर दिया, जिसके बाद भीषण सांप्रदायिक दंगे छिड़ गए थे। कलकत्ता, उस दौर का कलकत्ता में कलकत्ता में बहत्तर घंटों के अंदर 6000 से ज्यादा अधिक लोग मारे गए थे, 20,000 से अधिक लोग घायल हो गए थे, एक लाख से अधिक लोगों को बेघर कर दिया गया था। इस ग्रेट इसे ग्रेट कलकत्ता किलिंग भी कहा जाता है, इसे आप सर्च कर सकते हैं कहीं भी, भी। देश का बंटवारा हुआ, All India Muslim League Pakistan Muslim League बन गई और माना जाता है जो लोग भारत में रह गए उन्होंने इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग यानी आईयूएमएल बना ली, जिसका गुणगान rahul gandhi कर रहे हैं। यह भी माना जाता है कि पंडित जवाहरलाल नेहरू मुस्लिम लीग के खिलाफ थे, यानी राहुल जी के परनाना। लेकिन 2019 आते आते rahul gandhi की कांग्रेस ने उनसे गठबंधन कर लिया। लेकिन इंटरेस्टिंग बात यह है कि rahul gandhi की रैलियों में मुस्लिम लीग के झंडे ना के बराबर होते थे। पॉलिटिकल पंडितों का मानना है कि कांग्रेस मुस्लिम लीग के फायदे और नुकसानों के बारे में अच्छे से जानती थी, इसलिए राहुल के अमेठी हारने की आशंका होते ही उन्हें मुस्लिम बहुल वायनाड से भी मैदान में उतार दिया गया। यह प्रमाण है। मुस्लिम लीग से गठबंधन कर लिया गया, लेकिन उनकी मीडिया में प्रेजेंस दबाए रखी ताकि उत्तर में जहां राहुल को जनेऊधारी शिवभक्त बताया गया था वहां उसका इंपैक्ट ना हो, यानी उसका नुकसान ना उठाना पड़े। अब आप कहेंगे कि मुस्लिम लीग से परेशानी क्यों है, क्योंकि वो तो चुनाव आयोग में रजिस्टर्ड पार्टी है। तो मैं आपको बता दूं कि मुस्लिम लीग के नाम से नहीं, काम काफी चिंताजनक है, इसलिए अब कारनामे क्या हैं वो भी देख लीजिए और समझ लीजिए। शाहबानो केस आपको याद होगा, शाहबानो केस में मुस्लिम लीग ने ही सबसे पहले सुप्रीम कोर्ट के फैसले का विरोध किया था। मुस्लिम लीग के अध्यक्ष रहे गुलाम महमूद बनतवाला ने संसद में प्राइवेट मेंबर बिल लाए। इसी बिल को आधार बनाया गया। राजीव गांधी ने सुप्रीम कोर्ट का फैसला पलट दिया था। इसके अलावा 2003 में हुए मराड़ नरसंहार में मुस्लिम लीग का क्लियर कट नाम आया। लड़कियों की शादी की उम्र 21 करने का भी मुस्लिम लीग ने बड़ा विरोध किया। मुस्लिम लीग संसद में सरकार के फैसले के खिलाफ प्रस्ताव भी लाई थी। मुस्लिम लीग तीन तलाक बिल और स्कूलों में लड़के लड़कियों के साथ बैठने के भी खिलाफ रही है। लक्षद्वीप में शुक्रवार यानी जुम्मे की छुट्टी को जब रविवार में तब्दील किया गया, तब मुस्लिम लीग ने इस पर कड़ी और घोर आपत्ति भी जताई थी। इतना ही नहीं, इस साल मल्लापुरण और भद्रकाली मंदिर को जब हरे रंग में रंग दिया गया था, क्योंकि मंदिर कमेटी के अध्यक्ष मुस्लिम लीग के सांसद अब्दुल समद है। दिसंबर 2021 में केरल के सीएम पिनरई विजयन ने कहा था कि मुस्लिम लीग के एक्शन बहुत खतरनाक और कट्टर सांप्रदायिक होते जा रहे हैं। मुस्लिम लीग कट्टरपंथियों के भाषणों और नारों को अपनाने लगी है। मुस्लिम लीग के कारनामों की कुंडली अभी और लंबी है, लेकिन इतने में आप ये जरूर समझ गए होंगे कि जिस मुस्लिम लीग के लिए राहुल गांधी आज बैटिंग कर रहे हैं विदेश में बैठकर, वो शुद्ध रूप से सियासी नफा और नुकसान का खेल है, क्योंकि सेकुलरिज्म और मुस्लिम लीग का दूर दूर तक कोई नाता नहीं है। लेकिन कांग्रेस को शायद अब यह लगता है कि अगर समूचे देश में मुसलमानों का वोट उसे मिलेगा तो शायद फायदा होगा, लेकिन मुसलमान कितने मुस्लिम लीग के साथ हैं इसका भी कोई प्रमाण नहीं है। शायद मेरी बात आप समझ गए होंगे। आपने इस कार्यक्रम को देखा। फिलहाल इसमें इतना ही। शुभ रात्रि, नमस्कार, जय हिंद।